deepawali. Deepawali एक ऐसा त्यौहार है जिसमें हम दीप को जलाते हैं, रंगोली बनाते हैं और कितनी खुशियाँ कितनी धूमधाम से हम मनाते हैं। और इसी दिन इसी दिन भगवान राम अयोध्या वापस आए थे और वहाँ के वासियों ने दीप जलाए थे और तब से हम लोग मनाते हैं deepawali. कितना खुशनुमा मौसम था जब मैं दीप जलाई, रंगोली बनाई, बहुत कुछ किया। लेकिन कहते हैं सब तरफ दीप जले, बट मेरे दिल में अंधेरा रह गया जिसको मैं मिटा ना पाई। दीप जल करके बुझ गए, लेकिन मैं अपने अंदर का अंधेरा नहीं। सब तरफ पटाखे फूटे, बहुत आवाज़ आई, बहुत आवाज़ आई, पर मेरे अंदर जो दिल के अंदर आवाज़ थी, जो दर्द था, जो मैंने महसूस किया कल, वो किसको किसी को नहीं पता चला। मैं किसको वो दर्द बताऊं, कौन वो समझेगा दर्द को। क्यों किसी के पीछे कोई इस तरह पड़ जाता है कि उसका इतना अच्छा सा त्यौहार बेकार। फिर भी मैं बहुत खुश थी। मैं बहुत धूमधाम से deepawali मनाई। मेरे बच्चे, मेरे हस्बैंड जी, मेरा पूरा परिवार, सब लोग मिल कर के बहुत धूमधाम से deepawali मनाए। और मैंने deepawali पर रंगोली बनाई, दियों को जलाया और खूब अच्छे से तैयार भी हुआ, ताकि माता लक्ष्मी की और गणेश भगवान की कृपा हमेशा मेरे ऊपर बनी रहे। और खूब अच्छा लगा मुझे। बताइए दोस्तों, आप लोगों की deepawali कैसी रही? मुझे पता है आप लोगों की deepawali भी बहुत अच्छी रही होगी। भगवान करे जिस तरह अब की बार की deepawali हमारी बीती, अगली बार भी deepawali इसी तरह सबकी बनी। हे माता लक्ष्मी, हे गणेश जी, जिस तरह आप लोग अपनी जोड़ी बनाए हैं उसी तरह भगवान आप लोग सब हमारी और हमारे हस्बैंड की जोड़ी ज़िंदगी भर बनाए रखें। बस आपसे यही दुआ है कि आप मेरा और मेरे हस्बैंड का जोड़ा ज़िंदगी भर ताउम्र बनाए रहें। बच्चों के साथ छत पर पटाखा फोड़ना, उनके साथ मस्ती करना और थोड़ा बहुत हल्का फुल्का डांस भी हो गया। मस्ती हम लोग किए, बहुत इंजॉय किए, बहुत मज़ा आई। ये deepawali मेरे लिए बहुत यादगार रहेगी। और हे माता रानी, हे लक्ष्मी माता, हे गणेश जी, मैं आप लोगों का पूजन की, आप लोगों का वंदन की, आप लोगों के चरणों में प्रणाम की। हे भगवान जी, जिस तरह आप लोग सबके जीवन में सुख और समृद्धि का माहौल उत्पन्न करते हैं, ठीक उसी प्रकार मेरे भी घर और मेरे भी जीवन में सुख सुख समृद्धि का वास हो। और अगर मैंने कुछ गलत किया हो, कुछ भी मुझसे गलत हुआ हो, तो उसका आप, उसका दंड आप मुझे ज़रूर से दें। माता रानी, मैं बहुत दुखी थी, अब मैं क्या बताऊं। ओके दोस्तों, thank you so much मेरा ब्लॉग देखने की। Thank you.